नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि इवोजेन डी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है इवोजेन डी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इवोजेन डी टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि इवोजेन डी टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए Ivozen D एक ब्रैंड नेम है Ivozen D टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Ivozen D टैबलेट के अंदर salt composition diclofenic 50 mg और sereseo peptidase 15 mg होता है Ivozen D टैबलेट का उप्योग शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए Ivozen D टैबलेट का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है तो Ivozen D टैबलेट दर्ध के साथ साथ सूजन को भी कम करती है Ivozen D टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर में दर्ध होने पर, कान में दर्ध होने पर और गले में दर्ध होने पर आधी कंड इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए इवोजेन डी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इवोजेन डी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में इवोजेन डी टैबलेट की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में इवोजेंडी टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड एफेक्स हो सकते हैं। जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना और लिवर इंजाइम बन सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में इवोजेन डी टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक इवोजेन डी टैबलेट का सेवन करने की वज़ज से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। अब हम डिसकस करेंगे की इवोजेन डी टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको इवोजेन डी टैबलेट को आपके डौक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि इवोजेन डी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्मी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर इवोजेन डी टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना इवोजेन डी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इवोजेन डी टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि इवोजेन दी टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इवोजेन दी टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए इवोजेन दी टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। आपका इवोजेन दी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं।